तो दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए पिक्साइड जोन यूट्यूब चैनल को और बेल आइकुन को दबाईए ताकि आप लेटेस्ट एडिटिंग के वीडियो सबसे पहले देख पाई हलो एंड विल्कम दोस्तो मेरा नावी रिष्केश और आप से भी लोग देख रहे है पिक्साइड जोन तो आज के इस वीडियो में मैं आप से भी को बताने वालो कि आप कैसे अपने फोटो को अच्छी तरह से रिटेच कर सकते हैं वो भी अपने एंड्रोइड फोन से तो अ यहाँ पर इस हैप में फोटो ओपन होने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है यहाँ पर इसका एक्सपोजर और कॉंट्रेस्ट अपनी फोटो के हिसाप से एड्जिस कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर जो तीसरा ओप्शन हाइलाइट इसको पूरी तर कर देना है और उसके बाद यहाँ पर हम इस ग्रीन कलर के हिउ को पुरी तरह से डिक्रिस कर देंगे ताकि हमारे फोटो में जा जाब पर घृन है वह कलर यल्लो पर में चेंज हो जाएगा और इसका सैचूरेशन इंक्रिस कर देंगे और बाखी कलर की सेटिंग हम अमारे फ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो वाज से जाकर आप उससे डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ पर हमें ट्यूनी में जिस पर क्लिक कर लेना है और फिर से यहाँ पर इसका ब्राइटनेस और कॉंट्रेस्ट अपने फोटो के इसाब से अड्जेस्ट कर लीजे और एंबियंस को थोड़ा से इंक्रिस कर लेंगे और हाइलाइट्स को डिक्रिस कर देंगे और शैडोज को भी डिक्रिस कर देंगे और वार्म इफेक्ट को भी डिक्रिस कर देंगे उसके बाद यहाँ पर इस सेडिट स्टैक की बटन पर क्लिक करेंगे और हमने अभी टियून सेरेस्ट कर लेंगे और इसके बाद या पर हम इस सेलेक्टि ओप्ष्ण पर ग्लिक कर लेंगे और या पर आपको अपने मोबाइल स्क्रीम पर सिंपल्ड और जैसे आप अपने mobile के screen पर photo को zoom करने के लिए pinch करते हैं वैसे आप पर pinch zoom in और zoom out करके अपने face की हिसाब से arrange कर दीजेए जैसे आप अभी अपने screen पर देख रहे हैं और जो ये red color जहाँ जहाँ पर आ रहा हैं इसका मतलब वहाँ पर जो हम अभी effect add करेंगे वो add होने वाला ह तो यहाँ पर भी इसका brightness increase करेंगे और बाकी settings अपने photo के हिसाब से adjust कर लेंगे तो अपने face पर ये effect add होने के बाद यहाँ पर आपको simply इस plus के icon पर click कर लेना है और जो face के लिए हमने step follow किया है वही step आपको अपने पुरे skin पर इस effect को add करने के लिए follow कर लेने और इस effect को सेव कर लेना है और पिक्सा आट इस app में open कर लेना है और यहाँ पर हमें यह दो light png कर लेने एक red है और एक orange orange कलर के light png का हमें saturation पूरी तरह से decrease कर देना है और दोनों को screen mode में रख देना है और इन png को यहाँ पर set कर लेंगे उसके बाद हम इस image को save कर लेंगे image की बाकी editing तो हो गई लेकिन हमारी स्कीन अभी तक स्मूध नहीं हुए है तो इसके लिए हम इस photo को autodesk sketchbook इस app में open कर लेंगे इस app की link भी आपको description में मिल जाएगी वासे जाकर आप इस app को download कर सकते है और यहाँ पर आपको इस brushes पर click कर लेना है और नीचे scroll down करके smudge इस section में आ जाना और यह परिस लाश्ट ब्रश को choose कर लेना है और आपके screen पर जैसी setting दिख रहे है वैसी setting आपको इस brush में कर लेना है उसके बाद हमारे photo को zoom कर लेना है और हमारे screen पर इस ब्रश को begitu हो तो इस तरह से आप अपनी photo में मॉड़ल की स्कीन सिग कर सकते हैं और इस photo का home सो गायस मिलता आपको अगले एक और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक एलिए ठैंस फूर वाचिंग Soup झाल झाल झाल